बहुत बहुत स्वागत है सभी का हमारे यूट्यूब चैनल StudentsMedia में। मैं हूं राज और आप देख रहे हैं students media YouTube channel. Bihar university Muzaffarpur PG में एडमिशन सेशन 21 से 23 के लिए 4 जून को जो नोटिस निकाली थी कि 6 जून से लेकर के 30 जून तक PG में एडमिशन यदि आपको लेना है तो इनके वेबसाइट पर आकर के पहले आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। आवेदन करने के बाद जब आवेदन करने की तिथि समाप्त हो जाएगी उसके बाद से मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी, मेरिट बनाई जाएगी, जिसमें यह आपको पता चलेगा कि आपका जो सब्जेक्ट है और जिस सब्जेक्ट में आपने PG में एडमिशन के लिए अप्लाई किया है उसमें कितने छात्र छात्राओं ने अप्लाई किया है, यूनिवर्सिटी और डिपार्टमेंट्स इनके जो है इनके कॉलेजेस जो है उसमें कितनी सीट है और आपका स्नातक में कितना नंबर है, ये सब मिला जुला करके जो है मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी। मेरिट लिस्ट में यदि आपका नाम आता है तो जहां भी आपको चूज करके दिया जाएगा डिपार्टमेंट या कॉलेजेस, आपको वहां पर जाकर के एडमिशन लेना है। तो सबसे पहली जो प्रक्रिया है वो ऑनलाइन आवेदन करने का। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरीके से आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे अपने मोबाइल से या लैपटॉप से। आप देख पा रहे हैं ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। 6 जून से आवेदन होने वाले थे लेकिन 6 जून से तो हुआ नहीं। आपको अप्लाई करने के लिए इस वेबसाइट पर आना होगा। इस वेबसाइट का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यहाँ पर आने के बाद जो स्टूडेंट कॉर्नर जो ऑप्शन है इस पर आपको एक बार क्लिक करनी है। क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार का होगा। यहाँ पर आने के बाद आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो है यूजी एडमिशन आप देख पा रहे हैं 2021, इस पर आपको जो है एक बार क्लिक करनी है। इस पर आप क्लिक कीजिएगा। उसके बाद यूजी और PG दोनों में एडमिशन की प्रक्रिया अभी चल रही है ऑनलाइन करने के लिए, दोनों आपको दिखेगा। यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं apply online है, apply online कॉर्नर पर आपको दिख रहा होगा, आप देख पा रहे हैं, इस पर आपको क्लिक करनी है apply online पर। उसके बाद जो है आपको अब यहाँ पर चूज करना है। आप देख पा रहे हैं ऊपर जो है PG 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 आप देख पा रहे हैं तीन है। उसके बाद नीचे जो है वह यूजी यूजी। तो यहीं पे आपको चूज कर लेना होगा कि आप एमए में एडमिशन लेना चाहते हैं, एम एमएससी में या एमकॉम में। आप देख पा रहे हैं फुल टाइम कोर्स है। और यहाँ पर last date देखिएगा तो एक जुलाई 2022 तक last date है, रात के 12 बजे तक। उसके बाद से आपको यहाँ पर क्लिक here पर अप्लाई करनी है। तो मान लीजिए कि हम एमए में एडमिशन के लिए ऑनलाइन करना चाहते हैं तो एमए वाला जो ऑप्शन है वह ऊपर है, हमको उस पर क्लिक here वाला जो बटन है उस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद से यह इंटरफेस आ जाएगा जहां पर आपको गाइडलाइंस वगैरह दी गई होगी, आप इसको जो है पढ़ लीजिएगा सावधानी पूर्वक। उसके बाद से आपको नीचे आनी है। नीचे आने के बाद I have read all the instruction आपको क्लिक करनी है, इस पर टिक कर देना है। उसके बाद ये नेक्स्ट वाला जो बटन है, नेक्स्ट वाला बटन आपको इस पर क्लिक करनी है। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको जो है रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आएगा। जो छात्र छात्रा इससे पहले ईयर में एडमिशन के लिए ऑनलाइन आवेदन किया था उसका मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया था, उन लोगों को भी फिर से आवेदन करना होगा, फिर से रजिस्ट्रेशन करना होगा। आपको यहाँ पर आना है। सबसे पहले आपको जो है लॉगिन करने से पहले क्लिक here to register, आपको इस पर क्लिक करनी है रजिस्टर वाले ऑप्शन पर। उसके बाद से जो है रजिस्टर वाला बटन खुलेगा। यहाँ पर आपको फुल नेम जो है, उसके बाद से आप यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ दीजिएगा, जेंडर दीजिएगा, उसके बाद से कॉन्टैक्ट नंबर दीजिएगा, उसके बाद से प्रोसीड वाले बटन पर क्लिक कीजिएगा। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक कीजिएगा, आपके कॉन्टैक्ट नंबर पर और आपके ईमेल आईडी पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। दो ओटीपी गए होंगे, एक कॉन्टैक्ट नंबर पर और एक ईमेल आईडी पर। दोनों को आपको यहाँ पर बारी बारी से डाल करके वेरीफाई कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर वाला ओटीपी यहाँ पर डालता हूँ, उसके बाद से ओटीपी डालने के बाद वेरीफाई कॉन्टैक्ट नंबर आपको इस पर क्लिक करनी है और अपनी कॉन्टैक्ट नंबर वेरीफाई कर लेनी है। मेरे पास दो ओटीपी आई थी तो यहाँ पर इसको इनकरेक्ट बताया जा रहा है, तो एक और ओटीपी जो हमारे पास रिसीव हुई है उसको हम यहाँ पर डालते हैं। आप देख पा रहे हैं ओटीपी डालने के बाद we contact verify contact number इस पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद से जो है ये आपका कॉन्टैक्ट नंबर जो वेरीफाई हो जाएगा, ये हो गई। उसके बाद से जो ईमेल पर आई है, ईमेल वाली ओटीपी इसमें डाल करके आपको वेरीफाई कर लेनी है। तो आप देख पा रहे हैं जैसे आपका ईमेल आईडी और कॉन्टैक्ट नंबर वेरीफाई होगा, उसके बाद से आपके मोबाइल नंबर पर आपका यूजर आईडी और पासवर्ड जो वह भेज दिया जाएगा और डायरेक्ट आपको यहाँ पर आपको ले आ जाएगा कहाँ, लॉगिन के लिए। तो अब आपको इसमें एप्लीकेशन नंबर और नीचे पासवर्ड जो आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर भेजा गया है उसको डाल करके आपको लॉगिन हो जाना है। आईडी पासवर्ड डालने के बाद जैसे आप लॉगिन होइएगा, फर्स्ट जो है बेसिक डिटेल जिसमें आपका नाम जो है अंग्रेजी और हिंदी दोनों में लिखने के लिए यहाँ पर आ जाएगा। रजिस्ट्रेशन के वक्त जो डिटेल्स आप दीजिएगा सारा आपके स्क्रीन पर रहेगा, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। उसके बाद से ऊपर जो डिटेल्स है वो डालने के बाद नीचे आपको अपना एड्रेस डालना है, परमानेंट एड्रेस। उसके बाद से आप देख पा रहे हैं फादर्स नेम में यहाँ पर फादर्स डिटेल्स डालनी है। उसके बाद से आपको नीचे आनी है, नीचे आने के बाद मदर डिटेल्स डालनी है और एड्रेस जो है मदर का यदि सेम होगा तो सेम एज कैंडिडेट एड्रेस जो यहाँ पर है वह कर दीजिएगा, तो आप वाला एड्रेस यहाँ पर कॉपी पेस्ट हो जाएगा। वहीं यदि उनका एड्रेस माता पिता का अलग है तो उसके बाद से जो है आपको अलग वाला डिटेल्स डालनी है। उसके बाद से आपको सेव वाले बटन पर क्लिक कर देनी है। ये जो है कैंडिडेट गार्जियन डिटेल्स ये उनके लिए है जिनके माता पिता जो है जब वो बच्चा छोटा था तभी गुजर गए, कोई उनका उनके माता पिता का डेटा वगैरह नहीं है, तो उस सिचुएशन में यदि उनका पालन पोषण किसी के द्वारा किया जा रहा है तो जो उन, उनका पालन पोषण कर रहे हैं उनका डिटेल्स जो है यहाँ पर ऐड वाले बटन पर क्लिक कर करके उनका डिटेल्स जो है इसमें ऐड करना है, उसके बाद सेव करना है। तो ये उनके लिए है जो ऑर्फन है एक तरीके से हम कहें, बाकी ऊपर वाला डिटेल्स जो है वह आप लोगों के लिए है। तो है इसको पूरा फिल करते हैं, सेव करते हैं, उसके बाद से आगे इंटरफेस हम आपको दिखाते हैं। जैसे आपका बेसिक डिटेल जो है वह सेव होगा, आपके स्क्रीन पर जो डाटा Is saved successfully show हो जाएगा, आपको ओके पर क्लिक कर देनी है। ओके पर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यहाँ पर आपको प्रोग्राम टाइप में जो है PG वाला प्रोग्राम आपको चूज करना है, जिसमें से दो ऑलरेडी रहेगा जो आपने उस वक्त एमए कोर्स चूज किया है और एमए PG में होता है। अब यहाँ पर जो है आपको सब्जेक्ट चूज करना है कि किस सब्जेक्ट से जो है आप करना चाहते हैं एमए। तो हम यहाँ पर हिस्ट्री चूज करते हैं। हिस्ट्री चूज करने के बाद अब यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट देना है। देखिए डिस्ट्रिक्ट एमए के लिए जो कॉलेजेस है यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ईस्ट चंपारण, मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर दो बार यहाँ पर दिया गया है, शिवहर, सीतामढ़ी, वैशाली, वेस्ट चंपारण। शिवहर में खैर है नहीं, लेकिन यहाँ पर ऐड कर दिया गया है। तो शिवहर में कोई कॉलेज नहीं है तो शिवहर चूज नहीं कीजिएगा। मान लीजिए कि हम मुजफ्फरपुर के कॉलेजेस में एडमिशन लेना चाहते तो हमने यहाँ पर मुजफ्फरपुर चूज कर दिया। आपको जिस भी डिस्ट्रिक्ट के कॉलेज में शिवहर को छोड़ करके लेना होगा तो आप डिस्ट्रिक्ट चूज कीजिएगा। उसके बाद से जो यहाँ पर ये जो गो वाला बटन है, गो वाला यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, इस पर क्लिक कीजिएगा। उसके बाद से जो है कॉलेजेस के लिस्ट जो है खुल करके आएंगे। थोड़ा ये जो है ब्राउज करेगा और आपके इंटरनेट कनेक्शन पर डिपेंड करता है, आप देख पा रहे हैं। अब यहाँ पर देख लीजिए ये आया है तीन, university department of history, RDS college, LS college. मतलब ये क्या है कि मुजफ्फरपुर में PG में हिस्ट्री में यदि कॉलेजेस की बात करें तो आरडीएस और एलएस कॉलेज में जो है एडमिशन होता है, पढ़ाई होती है। वहीं यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट जो है, जो यूनिवर्सिटी के अंडर है, वहां पर भी हिस्ट्री वाले डिपार्टमेंट में पढ़ाई होती है। यदि आप यहाँ पर कोई और सब्जेक्ट भी चूज करें, एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए कि हम ज्योग्राफी चूज किए, अब हम देखना चाहते हैं कि ज्योग्राफी में जो है मुजफ्फरपुर डिस्ट्रिक्ट में कौन कौन से कॉलेज में पढ़ाई होती है, तो हमने सब्जेक्ट चेंज कर दिया और गो वाले बटन पर क्लिक किया। तो आप देख पा रहे हैं मुजफ्फरपुर की यहाँ पर बात आई तो आप देख पा रहे हैं ज्योग्राफी के लिए मात्र एक आरडीएस कॉलेज है और वहीं यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट ऑफ ज्योग्राफी है। तो डिपार्टमेंट में यदि आप एडमिशन लेते हैं तमाम फ्रेंड्स तो आपको अटेंडेंस एनी how देना पड़ेगा। तो हम वहां पर हिस्ट्री कर दिए हैं। तो अब हमें यहाँ पर प्रेफरेंस देना है कि किस कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हैं। तो मान लीजिए कि मुजफ्फरपुर में हमने हिस्ट्री चूज किया तो मुजफ्फरपुर में तीन, दो कॉलेज और एक यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट दिया। लेकिन हम चाहते हैं कि मुजफ्फरपुर के साथ साथ हम मोतिहारी में भी एक कॉलेज का जो है दे दे, ताकि यहां नहीं तो वहां हो जाए, या मोतिहारी नहीं तो हम बेतिया या हाजीपुर में चाहते हैं। तो यह डिस्ट्रिक्ट है। इसके साथ ही आप कर्सर ला करके इस पर नहीं, क्रॉस वाले पर नहीं, यहाँ पर बगल में क्लिक कीजिएगा, बगल में तो एक और डिस्ट्रिक्ट आपको चूज करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो मान लीजिए हम एक और ईस्ट चंपारण दे देते हैं, तो यहाँ पर दो डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर आ गई। तो अब यहाँ पर जो है फिर हम गो पर क्लिक करेंगे, गो पर क्लिक करेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे। तो अब हमें हिस्ट्री से ईस्ट चंपारण साथ ही मुजफ्फरपुर के किस कॉलेज में जो है पढ़ाई होती है वो हमें यहाँ पर दिखा दिया जाएगा डेटा। मान लीजिए कि दो नहीं हम तीन डिस्ट्रिक्ट का देना चाहते हैं, तो फिर से यहाँ पर बगल में यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, उसके बाद से फिर कॉलेज का नाम आ जाएगा। तो इस बार हम जो है वैशाली यानी हाजीपुर चूज करते हैं, वैशाली यहाँ पर आ गई और फिर से हम गो पर क्लिक करते हैं। गो पर क्लिक किए, उसके बाद फिर ये बोल रहा है कि आपने प्रेफरेंस दिया होगा यहाँ पर कॉलेज का, तो डिसकंटिन्यू हो जाएगा। कोई बात नहीं, अभी हमने तो प्रेफरेंस दिया नहीं, तो हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट में तीन डिस्ट्रिक्ट बारी बारी से हो गई और तीनों डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पर जो है वह शो हो गया। अब इतने सारे हैं जहां पर जो पढ़ाई होती है वह हिस्ट्री की होती है, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग कॉलेज दिखाया जाएगा। तो इसमें से हम चाहते हैं कि मेरा जो आरडीएस कॉलेज है ये फर्स्ट नंबर में हमारा आए, तो आरडीएस मैंने चूज कर दी और प्रेफरेंस पर मैंने यहाँ पर वन लगा दिया। अच्छा, अब हम चाहते हैं कि आरएन कॉलेज जो है वैशाली हाजीपुर ये हमारा सेकंड नंबर पर आए, तो यहां पर हम क्लिक करेंगे, ऊपर टिक लगा दिए, यहां पर आप देख पा रहे हैं साफ साफ, और इसको जो है हम दो नंबर पर रख दिए, इसको हम दो नंबर पर रख दिए। और तीसरे में हम चाह रहे हैं कि एमएस कॉलेज मोतिहारी आ जाए, तो उस पर टिक कर दिए और प्रेफरेंस जो है यहाँ पर हम इसको तीन नंबर कर दिए। उसके बाद जो है सेव वाले बटन पर हमने क्लिक कर दी, तीन डिस्ट्रिक्ट के कॉलेज हमने चूज कर ली। आप चाहे तो एक ही डिस्ट्रिक्ट के तीन प्रेफरेंस आप दे सकते हैं। उसके बाद से जो है डेटा सेव हो जाएगा। उसके बाद से डाटा इज सेव्ड सक्सेसफुली आपका शो हो जाएगा, आपको क्लिक कर देनी है। उसके बाद से आप देख पा रहे हैं अब यहाँ पर आपको ग्रेजुएशन का डिटेल्स देना है, जैसे कि डिग्री नेम, तो आपने बीए किया या आप बीएससी या बीकॉम, तो यहाँ पर आपको देना है। तो यहाँ पर बीए ऑनर्स आप दे सकते हैं। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर बीए ऑनर्स यहाँ पर H O N O U R S आप दे दीजिएगा, या बीए लिख करके ब्रैकेट में एच दे दीजिएगा, फिर भी काम चल जाएगा। उसके बाद से यहाँ पर पूछा जा रहा है कि आप किस यूनिवर्सिटी से आपने स्नातक की परीक्षा पास की, तो यूनिवर्सिटी सेम यूनिवर्सिटी है तो सेम, अदर यूनिवर्सिटी है तो अदर यूनिवर्सिटी आप कीजिएगा तो आपको यूनिवर्सिटी का नाम लिखने के लिए यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद से आप देख पाए अब यहाँ पर आपको जो है रजिस्ट्रेशन नंबर जो है जो आपका ग्रेजुएशन में था वो आपको डालना है। उसके बाद से मीडियम आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद से कोर्स ड्यूरेशन इन मंथ, तो तीन साल का कोर्स होता है बिहार में, भले चार साल हो लेकिन आपको छत्तीस महीना ही आपको देना पड़ेगा। आपका ग्रेजुएशन ईयरली था या सेमेस्टर वाइज वो आपको बताना पड़ेगा। स्ट्रीम आपका क्या था, तो आर्ट्स था, मैंने वहां पर बीए ऑनर्स चूज किया है। उसके बाद से एजुकेशन टाइप में आप देख पा रहे हैं यहाँ पर फुल टाइम आपको डालना होगा। यदि आप फुल टाइम आपने स्नातक की है तो बिहार के किसी भी विश्वविद्यालय से आपने स्नातक की परीक्षा पास की है रेगुलर, तो वो आपका कोर्स फुल टाइम ही होगा। उसके बाद से आपने स्नातक की परीक्षा जो है किस कॉलेज से पास की वो बतानी है, वो कॉलेज किस डिस्ट्रिक्ट में था, सिटी का नाम बतानी है। उसके बाद से उस डिस्ट्रिक्ट का उस एरिया का पिन कोड क्या था वो आपको बतानी है। उसके बाद से आप देख पा रहे हैं यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कब से कब तक आपने जो है स्नातक की, तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं 2017 से हम यहाँ पर 2020 दे देते हैं एक सेशन। और ओवरऑल परसेंटेज ऑफ आप देख पा रहे हैं मार्क्स ऑब्टेन, तो यहाँ पर जो है आपको 1500 में से part one, part two, part three तीनों मिला करके जीएस वगैरह एमआईएल सब्सिडी वगैरह मिला करके आपको 1500 में से कितना नंबर आया था 1500 में से वो निकाल लीजिएगा। उसके बाद से उसका कितना प्रतिशत होता है परसेंटेज वो आपको निकाल करके यहाँ पर आपको बता देनी है। यहाँ पर जो है यूजी ऑनर्स सब्जेक्ट प्रतिशत ऑफ मार्क्स ऑब्टेन, तो इसमें जो है यहाँ पर पुट नहीं हो रहा है तो इसको वैसे ही छोड़ दीजिएगा, आपको नीचे आना है। ये ऑटोमेटिक कब ले लेगा, नीचे जब आप डालिएगा सारा चीज यहाँ पर, जैसे कि देखिए ये हिस्ट्री है, जिस सब्जेक्ट से ऑनर्स है उसी सब्जेक्ट से PG में एडमिशन के लिए आप अप्लाई कीजिएगा। तो यहाँ पर टोटल मार्क्स जो पूछा जा रहा है, यहाँ पर टोटल मार्क्स 800 का होता है, उसमें से कितना आपको आया तो आप देख पा रहे हैं 480। और यहाँ पर जो है प्राइमरी सब्जेक्ट यही आपका जो है ऑनर्स जो यूजी में होगा वही यहाँ पर आपको देख पा रहे हैं, इसमें चेंज करने का कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है। उसके बाद से जैसे ही आप ऑनर्स वाला सब्जेक्ट यहाँ पर जिसे आप PG करना चाहते हैं उसको नाम लिख करके यहाँ पर मार्क्स ऑब्टेन कीजिएगा। के बाद से के बाद ऑटोमेटिक जो है प्रतिशत यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ऑटोमेटिक 60% हो गया, तो ऑटोमेटिक ये ले लेगा। अब आपको जो है और सब्जेक्ट के नाम यहाँ पर जो है डालने होंगे, जिसमें आपका जो है सब्सिडरी और MIL जो है यहाँ पर पूरा आएगा। सेकेंडरी में आप देख पा रहे हैं, तो इसमें जो है आपको सब्सिडरी 1 सब्सिडरी 2 आपको डालनी है। तो फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं स्नातक का डिटेल जो आपको इस तरीके से डालना, जैसे कि हिस्ट्री आपका ऑनर्स है तो ऑनर्स 800 नंबर का हुआ 3 साल में, तो आपको उसमें से कितना नंबर आया वो आपको मार्क्स ऑप्शन बता देनी है। ज्योग्राफी मान लीजिए आपका सब्सिडरी है तो पार्ट 1 पार्ट 2 दो, दो साल में 200 का हुआ ज्योग्राफी सब्सिडरी, 200 में से आपको कितना नंबर आया आपको इसमें डाल देनी है। इकोनॉमिक्स सब्सिडरी, दो सब्सिडरी होता है ना, तो एक ज्योग्राफी एक इकोनॉमिक्स, तो इकोनॉमिक्स भी दो, दो सौ का हुआ मान लीजिए 2 साल में, तो 200 में से कितना नंबर आया वो आपको बता देनी है। MIL हिंदी यदि आपका है या 50 हिंदी 50 इंग्लिश, तो दोनों यहाँ पर आप लिख दीजिएगा। MIL नॉन हिंदी ब्रैकेट में जो आपका हिंदी प्लस उर्दू होगा उसको कर दीजिएगा, या हिंदी प्लस इंग्लिश होगा उसको कर दीजिएगा। यहाँ पर 2 साल में 200 का होगा और उसमें से कितना नंबर आया है 200 में से आपको इसमें डाल देनी है। लास्ट में जीएस आपका होता है तो जीएस 100 नंबर का होता है पार्ट 3 में, और जीएस में से कितना नंबर आया आपको ये वाले 64 आया है तो इसमें आपको डाल देनी है। तो इस तरीके से स्नातक का सब्जेक्ट आपको लिखना है। उसके बाद से सेव वाले बटन पर आपको क्लिक कर देनी है। तो आप देख पा रहे हैं ये भी डेटा सेव हो गई, जो डाटा इज सेव्ड सक्सेसफुली। उसके बाद जो है अब आपको जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर जो रिक्वायर्ड है यह फोटो आपको पासपोर्ट साइज फोटो आपको अपलोड करनी है एनी हाउ. उसके बाद से सिग्नेचर आपको अपलोड करनी है। उसके बाद से अपलोड आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट, जिसमें आपने आधार कार्ड वहां पर चूज किया होगा तो आधार कार्ड, पैन कार्ड चूज किया होगा तो पैन कार्ड बेसिक डिटेल्स वाला ऑप्शन में था। उसके बाद से एड्रेस प्रूफ में आप आधार कार्ड इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद से ग्रेजुएशन मार्कशीट जो है रिक्वायर्ड यहाँ पर है, तो यदि आपको ओरिजिनल मार्कशीट नहीं मिला है तो आप नेट वाला मार्कशीट भी आप इसमें डाल सकते हैं। और अपलोड कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट यानी CLC, तो इसको रिक्वायर्ड नहीं किया गया, आपके पास है तो डाल दीजिए, नहीं है तो एडमिशन के टाइम जो है आपको जमा करना होगा। तो सारा डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद, चूज करने के बाद आपको सेव वाले बटन पर क्लिक करनी है। उसके बाद से डॉक्यूमेंट अपलोडेड सक्सेसफुली, इस पर आपको ओके कर देनी है। अब यहाँ पर देख लीजिए, अब आपको पेमेंट करना है। पेमेंट करने के लिए आपका जो है कुछ ऐसा इंटरफेस आपका लैपटॉप या मोबाइल दिखेगा।
यहाँ पर आने के बाद वेबसाइट थोड़ा स्लो काम कर रही है। I agree वाला जो बटन है, I agree, इस पर आपको क्लिक करनी है। उसके बाद से पे नाउ पर क्लिक करनी है और तीन सौ रुपये किसी भी कास्ट कैटेगरी के लिए फी जो है वह तीन सौ ही है, तो तीन सौ रुपये आपको जो वह पेमेंट करनी है। पे नाउ पर क्लिक कीजिएगा, ये आपको जो है दो पेमेंट गेटवे बताएगा, जिसमें से आप जो है दोनों में से कोई एक इस्तेमाल करके ओके कीजिएगा, कंटिन्यू पर क्लिक कीजिएगा। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद ये पेमेंट गेटवे पर ले जाएगा। उसके बाद से आप debit card, credit card, net banking या यूपीआई आईडी से आप पेमेंट कीजिएगा। पेमेंट करने के बाद चालान जनरेट होगा और आपको रिसीविंग मिलेगा, उसको पीडीएफ में जो है डाउनलोड करके रख लेना है। उसके बाद से जो है आपको मेरिट लिस्ट जो है आने का इंतजार करना है। मेरिट लिस्ट में नाम आएगा, जिस भी जो आपने कॉलेज चूज किया उसमें से किसी में भी, तो वहां पर एक तिथि फिक्स की जाएगी। उस फिक्स तिथि में जाकर के आपको तमाम डॉक्यूमेंट्स के साथ, डॉक्यूमेंट्स कौन कौन लगेगा, कॉलेजेस या जो डिपार्टमेंट है वो गाइडलाइन जारी करेगी। उसके बाद से तमाम डॉक्यूमेंट वहां पर ले जाना है। वहां पर एक फॉर्म मिलेगा आपको ऑफलाइन, जब मेरिट लिस्ट में नाम वगैरह आ जाएगा तब फॉर्म भर के और जो डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे आपके स्नातक के जो आपने यहाँ पर अपलोड किया है वो सभी वो दे देनी है और ओरिजिनल भी साथ में ले जाना ताकि वेरिफिकेशन हो, तब जाकर के आपका एडमिशन हो जाएगा। तो अभी एक जुलाई तक ऑनलाइन आवेदन ही होंगे, उसके बाद जो है वो मेरिट लिस्ट आएगी, तो मेरिट लिस्ट में आपका नाम आएगा तो आप जाकर के एडमिशन लेंगे। तो ये पूरा प्रोसेस है bihar university में PG में एडमिशन के लिए ऑनलाइन करने का। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा।
तो फ्रेंड्स, मैंने काफी वक्त से इंतजार कर लिया लेकिन ये पेमेंट गेटवे खुला नहीं। आप लोग दो तीन दिन के बाद ही जो है ऑनलाइन आवेदन कीजिएगा। फिलहाल हम वीडियो को यहीं पे स्टॉप करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस वीडियो को देखने के लिए।